वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। अगर आपने Harry Potter की मूवी सीरीज नहीं देखी है तो आपने जरूर एक मास्टरपीस मिस कर दिया है, और अगर देखी है तो हो जाइए तैयार अपने बचपन की जादू भरी दुनिया को फिर एक बार जीने के लिए। Harry Potter कहानी की शुरुआत होती है 2001 में रिलीज की गई film Harry Potter and the Sorcerer's Stone से, यानी कि आज से 20 साल पहले Harry Potter की शुरुआत हुई थी। तब मैं खुद 13 साल का था और आप में से कुछ लोग तो पैदा भी नहीं हुए थे, है ना? तो फिल्म के शुरुआत में प्रोफेसर Dumbledore, प्रोफेसर मैकगोनिगल और हैग्रिड छुटकू से Harry Potter को उसके अंकल आंटी के पास छोड़कर चले जाते हैं और वहां से कहानी 11 साल आगे बढ़ती है, जहां हमें पता चलता है कि हैरी को उस घर में काम वाली बाई बना के रखा है। हैरी के अंकल आंट अपने बेटे डडली के साथ उसके बर्थडे पर जू जाते हैं, जहां हैरी को पता चलता है कि वो सांपों से बात कर सकता है और मैजिक भी, जिसके चलते वो डडली को गलती से सांप के ग्लास केज में बंद कर देता है। दूसरे ही दिन हैरी को Hogwarts से खत आना शुरू हो जाते हैं, जिससे परेशान होकर वो सभी लोग दूर के किसी टापू पर जाते हैं, जहां हैरी के बर्थडे की रात उसे लेने वहां पहुंचता है हैग्रिड, जो हैरी को लेकर एक ऐसी जगह जाता है जहां जादूगरी की सारी चीजें मिल सके, डायगन एली या छू मंतर गली में, जहां से वो सबसे पहले जादूगरों के बैंक ग्रीन गॉट्स में जाकर अपने पेरेंट्स की तिजोरी में रखे सोने के सिक्के लेता है और उससे अपने लिए जादुई किताबें, जादुई छड़ी और बाकी सामान खरीदता है। इधर हैग्रिड उसे बताता है कि कैसे वोल्डेमॉर्ट ने हैरी के माता पिता को मार दिया, पर वो हैरी को नहीं मार पाया, जिसकी वजह से वोल्डेमॉर्ट या तो मर गया है या बुरी तरह घायल होकर कहीं छिप गया है, और उसी वजह से Harry Potter जादूगरी की दुनिया में बहुत फेमस है। हैग्रिड उसे प्लेटफॉर्म नंबर पौने दस की टिकट देता है, जहां से Hogwarts के लिए जाने वाली ट्रेन में वो बैठ सके, और वहां उसकी मुलाकात होती है Ron Weasley और Hermione ग्रेंजर से। और फिर सभी लोग आते हैं जादूगरी के स्कूल Hogwarts में। यहाँ बोलती टोपी या सॉर्टिंग हैट हर बच्चे को स्कूल के अलग अलग ग्रुप में भेजती है, जहाँ हैरी, Hermione और रॉन गरुड़ द्वार में जाते हैं और मैलफॉय जाता है नाग शक्ति में। अब शुरू होती है जादू की ट्रेनिंग, जिसमें मंत्रों का उच्चार, चीजों को हवा में उड़ाना और झाड़ू के सहारे खुद हवा में उड़ना और भी कई चीजें सिखाई जाती है। तभी हैरी के उड़ने की काबिलियत को देखकर प्रोफेसर मैकगोनिगल हैरी को क्विडिच गेम में उसके टीम का खोजी बना देते हैं। अब एक क्विडिच जो गेम है जिसमें होती है एक सुनहरी गेंद, जिसे पकड़ने से गेम खत्म हो जाता है। तो हैरी उस गेम में सुनहरी गेंद को पकड़ लेता है और अपनी टीम को जिता देता है। पर एक मिनट, ये जो सुनहरी गेंद है उसे अच्छे से ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये सिर्फ एक गेंद नहीं है, ये सुनहरी गेंद लास्ट पार्ट का सबसे बड़ा ट्विस्ट है। इधर हैरी को पता चलता है कि Hogwarts में कुछ ऐसा है जिसकी रक्षा तीन मुंह वाला खतरनाक कुत्ता कर रहा है, और क्रिसमस की रात को हैरी को एक इनविजिबल क्लोक या कहे अदृश्य चोगा कोई गिफ्ट में देता है, जिसके मदद से वो निकोलस फ्लेमेल के बारे में जानने की कोशिश करता है। और उन सबको पता चलता है कि निकोलस फ्लेमेल एक ऐसे साइंटिस्ट है जिनके पास दुनिया का एक अकेला पारस पत्थर है, जिससे कोई भी इंसान अमर बन सकता है। और उसी पारस पत्थर की रक्षा वो तीन सिर वाला कुत्ता कर रहा था, जिसका पता लगाने ये तीनों वहीं पहुंच जाते हैं और उन्हें पता चलता है कि वहां पहले से ही कोई आ चुका है, जो कोई और नहीं प्रोफेसर क्विरल थे, जिसके जरिए अदमरा वोल्डेमॉर्ट पारस पत्थर को पाना चाहता था, पर वहाँ हैरी क्विरल और वोल्डेमॉर्ट को हरा देता है। और अब बारी आती है 2002 में आई Harry Potter की दूसरी फिल्म Chamber of Secrets की, जिसकी शुरुआत में हैरी अपने अंकल के घर है और वहाँ उसे मिलने आता है डॉबी, जो एक घरेलू जिन है, और वो हैरी को Hogwarts ना जाने के लिए आगाह करता है। पर हैरी नहीं मानता और रॉन और उसके भाई उड़ती हुई कार से हैरी को वहाँ से भगा ले जाते हैं। इधर हैरी को अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती है, सिर्फ हैरी को ही, और उस आवाज का पीछा करते हुए वो एक मैसेज तक पहुंचता है जहां लिखा होता है रहस्यमय तहखाना खुल चुका है। अब हैरी, Hermione और रॉन उस रहस्यमय तहखाने की खोज में लग जाते हैं और उसी खोज में हैरी को मिलती है एक डायरी जो होती है टॉम रिडल की, जो हैरी को अपने डायरी के थ्रू उसका पास्ट दिखाता है, जिसमें पता चलता है कि 50 साल पहले रहस्यमय तहखाना हैग्रिड की वजह से खोला गया था, जिसमें एरागॉग नाम का एक मकड़ा था। पर जंगल में एरागॉग को पर्सनली मिलने के बाद हैरी को पता चलता है कि डायरी में देखी बात तो झूठी थी और 50 साल पहले तहखाने से निकले जानवर ने जिस लड़की को मारा था वो थी मायूस मीना, जिसकी आत्मा से मिलने के बाद हैरी और रॉन को रहस्यमय तहखाना खोलने का रास्ता मिल जाता है और उस रास्ते से आगे जाकर वो सीधा मिलते हैं उसी टॉम रिडल से। बट ये जनाब टॉम रिडल नहीं बल्कि खुद वोल्डेमॉर्ट था, जो बुलाता है एक बड़े से सांप को, काल दृष्टि को। पर हैरी गरुड़द्वार की तलवार से काल दृष्टि को मार देता है और काल दृष्टि के दांत से डायरी पर घाव करके टॉम रिडल को भी मार देता है। और अब बारी है 2004 में आई तीसरे पार्ट की, जिसका नाम था Harry Potter and the Prisoner of Azkaban, जहां हैरी अपने अंकल आंट और रिश्तेदारों के तानों से परेशान होकर घर छोड़कर निकल जाता है। हैरी को पता चलता है कि Azkaban से सीरियस ब्लैक भाग चुका है और कहा जा रहा है कि वो Harry Potter को मारना चाहता है, क्योंकि सीरियस ब्लैक वोल्डेमॉर्ट का सबसे खास आदमी था। इधर हैरी, Hermione और रॉन ट्रेन से Hogwarts जा रहे होते हैं कि अचानक से वहां कुछ तम पिशाच आते हैं और हैरी को ऐसे चूसने लग जाते हैं और वहां बैठे Hogwarts के नए प्रोफेसर रेमस लुपिन हैरी को बचाते हैं। इधर जॉर्ज एंड फ्रेड, जो रॉन के जुड़वा भाई है, वो हैरी को एक ऐसा जादुई नक्शा देते हैं जो किसी का भी लोकेशन बता देता है, गूगल मैप से भी ज्यादा एक्यूरेट लोकेशन बिना जीपीएस के। इधर हैरी प्रोफेसर लुपिन से तम पिशाच को भगाने का जादू सीख लेता है और लास्ट में सीरियस ब्लैक बताता है कि रॉन के पास जो चूहा है वो चूहा ना होकर पीटर पैटिग्रू नाम का एक इंसान है, जिसने Harry Potter के फादर का दोस्त होते हुए उसे धोखा दिया था। पर पीटर पैटिग्रू वहां से भाग निकल जाता है। इसी भागदौड़ में सीरियस ब्लैक बुरी तरह घायल हो जाता है। तभी वहां तम पिशाच आते हैं और सीरियस और हैरी को फिर एक बार चूसने लग जाते हैं। अबे क्या जूस है क्या वो? बट कोई उन दोनों को दूर से ही बचा लेता है। अब यहाँ है एक ट्विस्ट। Hermione के पास होता है एक टाइम ट्रैवल डिवाइस, जिसे वो पास्ट में जाकर बकबीक को मरने से बचाती है और हैरी खुद को और सीरियस को भी बचा लेता है। अब बारी है 2005 में आए Harry Potter के fourth part Goblet of Fire की। अब यहाँ Hogwarts में एक ट्राई विजार्ड टूर्नामेंट अनाउंस किया जाता है जो तीन जादूगरी स्कूल के बीच खेला जाएगा और जिसका भी नाम उस आग के प्याले से निकलेगा उसे कंपलसरी वो टूर्नामेंट खेलना ही पड़ेगा। और Hogwarts से Harry Potter का नाम उस आग के प्याले से निकलता है। अब यहाँ एक नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस होता है, एलिस्टर मूडी, जो बेसिकली एक ऑरर है, यानी बुरे और मुजरिम जादूगरों को पकड़ने वाले। इधर टूर्नामेंट शुरू हो जाती है जिसमें एक के बाद एक पड़ाव पार करके हैरी लास्ट लेवल तक पहुंच जाता है, पर उसे इस टूर्नामेंट का हिस्सा बनाना और लास्ट लेवल तक लेकर जाना एक चाल थी ताकि वो वोल्डेमॉर्ट तक पहुंच सके। और हैरी के खून के कुछ बूंदों से वोल्डेमॉर्ट फिर से वापस आ जाता है। लास्ट में पता चलता है कि एलिस्टर मूडी के रूप में वहां वोल्डेमॉर्ट का चेला था जिसने आग के प्याले में Harry Potter का नाम जानबूझकर डाला था। अब बारी है 2007 में रिलीज हुई पांचवी film Harry Potter and the Order of Phoenix की, जहां जादू मंत्रालय से कोर्ट पैनल की एक मेंबर डॉलर्स अम्ब्रिज Hogwarts में एज अ टीचर ज्वाइन करती है, लेकिन उसका मकसद होता है वहां के स्टूडेंट्स को जादू कम सिखाना और Dumbledore को वहां से निकाल देना। वो Hogwarts के बहुत सारे रूल्स बदल देती है और बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगा देती है जिससे वहां के स्टूडेंट्स परेशान हो जाते हैं। बट हैरी वोल्डेमॉर्ट से लड़ने के लिए कुछ स्टूडेंट्स को मिलाकर और उन्हें ट्रेनिंग देकर अपनी खुद की एक फौज बनाने में लग जाता है। इधर वोल्डेमॉर्ट अपने कुछ साथियों को Azkaban जेल से छुड़ा लेता है और डॉलरस अम्ब्रिज धोखे से अब Dumbledore की जगह Hogwarts की हेडमास्टर बन जाती है। पर जॉर्ज और फ्रेड वीजली भरी क्लास में मस्ती करके अम्ब्रिज की ऐसी तैसी कर देते हैं। फिर Hermione अम्ब्रिज को चालाकी से जंगल में ले जाती है जहां मानव अश्व की टोली अम्ब्रिज को अपने साथ लेकर चले जाते हैं। इधर बेलाट्रिक्स लेस्ट्रेंज के हाथों सीरियस ब्लैक मारा जाता है और लेस्ट्रेंज का पीछा करते हुए Harry Potter के सामने आता है लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट। पर हैरी को बचाने वहां Dumbledore भी आ जाते हैं और लास्ट में सबको पता चल जाता है कि सच में वोल्डेमॉर्ट वापस आ चुका है। और ये सच्चाई पता चलने के बाद अम्ब्रिज को हेडमास्टर की पोस्ट से हटाकर वापस Dumbledore को लाया जाता है। इसके बाद आती है 2009 में रिलीज हुई Harry Potter की sixth film Harry Potter and the Half Blood Prince. अब इस फिल्म में इंट्रोड्यूस होते हैं प्रोफेसर स्लगहॉर्न, जो Hogwarts में पहले भी टीचर रह चुके हैं और उन्होंने Harry Potter के माँ बाप और वोल्डेमॉर्ट यानी कि टॉम रिडल को भी पढ़ाया था और वो फिर से Hogwarts ज्वाइन कर लेते हैं। इधर एक बात पता चलती है कि प्रोफेसर स्नेप भी वोल्डेमॉर्ट से मिले हुए हैं और उन्होंने अटूट कसम ली है कि वो ड्रेको मैलफॉय को किसी भी प्रॉब्लम से बचाएंगे, क्योंकि वोल्डेमॉर्ट ने ड्रेको को भी अपना गुलाम बना लिया है। प्रोफेसर स्लगहॉर्न की क्लास में Harry Potter को एक किताब मिलती है जो होती है Half Blood Prince की, जिसमें हर एक जादुई काढ़ा बनाने की विधि को और भी सिंपल तरीके से मॉडिफाई किया गया है उसके पुराने ओनर यानी Half Blood Prince ने। इस फिल्म से रॉन की सिस्टर जीनी और हैरी के बीच और रॉन और Hermione के बीच शुरू हो जाता है प्यार, लव, मोहब्बत। वैसे मुझे लगा था कि Hermione और हैरी का कुछ होगा, पर गधे को मिली परी, हैरी फोकसिंग ऑन जादूगरी। अब हैरी को प्रोफेसर स्लगहॉर्न की याद से पता चलता है कि जब वोल्डेमॉर्ट छोटा था तब उसने एक ऐसे जादू के बारे में जान लिया था जिससे वो अपने आत्मा के सात टुकड़े करके अलग अलग जगह रख सकता था, जिससे वो अमर बन सके, जिस जादू का नाम था हुक्रक्स। और उन सात टुकड़ों में से एक टॉम रिडल की डायरी थी जिसे हैरी ने ऑलरेडी नष्ट कर दिया था। दूसरा हुक्रक्स है वोल्डेमॉर्ट की मां की अंगूठी, जो फिलहाल Dumbledore के ही पास है। तीसरा हुक्रक्स Dumbledore और हैरी मिलकर एक गुफा से लेकर आते हैं, जो बेसिकली एक लॉकेट होता है। इधर बेलाट्रिक्स और बाकी लोग एक ओझल अलमारी और ड्रैको की मदद से Hogwarts में घुस जाते हैं और स्नेप Dumbledore को मार देता है। Rest in peace.
और लास्ट में पता चलता है कि जो बुक Half Blood Prince की थी वो एक्चुअली स्नेप की थी। और एक और बात का पता चलता है कि Dumbledore ने अपनी जान की बाजी लगाकर जो हुक्रक्स गुफा से लाया था वो नकली था। मतलब Dumbledore बस यूं ही रेस्ट इन पीस हो गए। What a waste of life. अब इसके बाद बारी है आखिरी मूवी की, जिसके दो पार्ट्स है, Harry Potter and the Deathly Hallows. अब Dumbledore के मरने के बाद उस स्कूल पर वोल्डेमॉर्ट और उसके चमचों का कब्जा हो जाता है। इधर एक जादू मंत्री हैरी के पास आते हैं Dumbledore की आखिरी वसीयत लेकर, जिसमें Harry Potter को उसने क्विडिच के पहले गेम में जीती हुई सुनहरी गेंद दी जाती है, जिसका इंपॉर्टेंस आपको आगे पता चलेगा। अब जो नकली हुक्रक्स जो एक लॉकेट था उसका असली वर्जन था डॉलरस अम्ब्रिज के पास, और उसे लेने के लिए हैरी, Hermione और रॉन रूप बदलकर मंत्रालय में जाते हैं और धोखे से अम्ब्रिज से वो लॉकेट छीनकर भाग जाते हैं और गरुड़द्वार की तलवार से उस लॉकेट को यानी हुक्रक्स को नष्ट कर देते हैं। अब अगले हुक्रक्स की तलाश में वो पहुंचते हैं लूना लवगुड के फादर के पास, एक निशान के बारे में जानने के लिए जो लवगुड ने अपने गले में पहना था। तो उन्हें पता चलता है कि वो लॉकेट मौत के तोहफों के निशान है, यानी साइन ऑफ Deathly Hallows, जिसमें सीधी लाइन का मतलब है दुनिया की सबसे ताकतवर जादुई छड़ी एल्डर, सर्कल यानी पुनर्जीवन पत्थर और ट्रायंगल यानी अदृश्य चोगा, और ये तीनों जिसके पास दुनिया उसकी मुट्ठी में। तभी वह वोल्डेमॉर्ट के चमचे हमला कर देते हैं और उसी हमले में हैरी, Hermione और रॉन पकड़े जाते हैं, लेकिन डॉबी वहां आकर सभी को बचा लेता है। पर अफसोस, बेलाट्रिक्स के चाकू के वार से डॉबी मारा जाता है और लास्ट में वोल्डेमॉर्ट Dumbledore की कब्र से मौत के तोहफों में से एक एल्डर छड़ी अपने कब्जे में ले लेता है। और अब बारी इसी फिल्म के सेकंड पार्ट यानी कि Harry Potter के लास्ट फिल्म की, जो 2011 में रिलीज हुई थी। अगले हुक्रक्स की तलाश में हैरी ग्रीन गॉट्स जाता है, जहां उसे एक सोने का प्याला मिलता है जो एक्चुअली एक हुक्रक्स है, बट जिसे उसे खत्म किया जा सके वो गरुड़द्वार की तलवार एक गॉब्लिन लेकर भाग जाता है। अब वहां से निकलकर ये तीनों जाते हैं Dumbledore के भाई एबाफोर्थ के पास, जहां से उनका Hogwarts के अंदर जाने का रास्ता आसान हो जाता है। हैरी Hogwarts में आकर स्नेप से सीधा मुकाबला करता है, जिससे बाकी लोग भी जोश के साथ आगे बढ़कर सबका मुकाबला करते हैं और सभी काली शक्तियों को Hogwarts से भगा देते हैं। अब क्योंकि गरुड़द्वार की तलवार इनके पास नहीं है तो उस सोने के प्याले को यानी कि हुक्रक्स को खत्म करने के लिए रॉन और Hermione यूज करते हैं काल दृष्टि का दांत, जिससे हैरी ने सबसे पहला हुक्रक्स नष्ट किया था, टॉम रिडल की डायरी। इधर हैरी को एक और हुक्रक्स मिल जाता है और उसे भी नष्ट करने में हैरी कामयाब हो जाता है। अब वोल्डेमॉर्ट को लगता है कि भले ही एल्डर छड़ी उसके पास हो पर वो उसका हुक्म नहीं मान रही, क्योंकि Dumbledore को मारने के बाद उस छड़ी का मालिक स्नेप बन गया था। तो वोल्डेमॉर्ट स्नेप को मार देता है, पर मरते मरते स्नेप अपने आंसुओं को अपनी याद बना के हैरी को दे देता है, जिसमें पता चलता है कि जिसे हम लोग अब तक विलन समझ रहे थे वो तो हीरो निकला। स्नेप का हैरी के मम्मी के साथ रिश्ता था नाइस, इसलिए हर पल हैरी के लिए वो करता था सैक्रिफाइस। और जिस वक्त वोल्डेमॉर्ट हैरी के माता पिता को मारने आया था तब हैरी को मारते वक्त लिली के बीच में आ जाने से उसका जादू उल्टा पड़ गया और वोल्डेमॉर्ट की आत्मा का एक टुकड़ा हैरी के अंदर चला गया। इस एक टुकड़े की आत्मा की कीमत तुम क्या जानो वोल्डेमॉर्ट बाबू।
इसका मतलब जानते हो, हैरी खुद एक हुक्रक्स है। यानी अगर वोल्डेमॉर्ट को मारना है तो जो लास्ट बचा हुक्रक्स है, यानी जो सांप है, उसे तो मारना ही है, पर साथ में हैरी को भी मरना होगा। तो हैरी सीधा जंगल में जाता है अपने आप को वोल्डेमॉर्ट के हवाले करने। बट यहाँ पर आता है एक सबसे बड़ा ट्विस्ट। Dumbledore ने अपनी वसीयत में जो सुनहरी गेंद हैरी को दी थी उसके अंदर था पुनर्जीवन पत्थर, यानी अगर वोल्डेमॉर्ट हैरी को मार भी देगा तो भी वो फिर से जिंदा हो जाएगा। और वोल्डेमॉर्ट जब हैरी को मारता है तो एक्चुअली वो हैरी के अंदर बसे वोल्डेमॉर्ट की ही आत्मा के टुकड़े को मार देता है। अब हैरी को उठाकर वापस Hogwarts लाया जाता है, पर जब वोल्डेमॉर्ट को पता चलता है कि हैरी तो अभी जिंदा है भाई, तो ऑब्वियसली फिर से लड़ाई होती है। और इधर नेविल लॉन्ग बॉटम गरुड़ द्वार की तलवार से नगीनी यानी जो लास्ट हुक्रक्स है उसे मार देता है। और जैसे ही लास्ट हुक्रक्स नष्ट होता है वैसे ही वोल्डेमॉर्ट भी ऐसे मरता है जैसे थैनोस ने चुटकी बजाई हो, यानी वो मस्त से डस्ट बनकर पस्त हो जाता है, आई I mean mean, वो मारा जाता है। अब कहानी सीधा 19 साल आगे जाती है जिसमें हैरी का बेटा भी Hogwarts जा रहा है और उसका नाम है अल्बस सेवरस Potter. और Harry Potter की सीरीज यहीं पर हो जाती है खत्म। और हाँ, इस वीडियो पर क्लिक करके आप Harry Potter के सभी Hindi Dubbing आर्टिस्ट को लाइव सुन सकते हो, देखिएगा जरूर। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।